Hi everyone, my name is Nikhil और आज हम लोग बात करने वाले हैं सबसे पहले तो निफ्टी 50 की, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअली में इस टाइम पे आपको स्विंग ट्रेड पे कहाँ पे फोकस करना चाहिए, क्या हम लोग को ट्रेडिंग बंद कर देनी चाहिए या हम लोग को ट्रेड करते रहना चाहिए, राइट। इस समय क्या ज़्यादा बेटर रहेगा, इस चीज़ पे हम लोग आगे बात करने वाले हैं। और मैं आपको स्टॉक्स दिखाने वाला हूँ कुछ ऐसे जिसमें इस समय आपका रिवॉर्ड ज़्यादा हो सकता है, रिस्क कम हो सकता है। हो सकता है आपके स्टॉप लॉसेस हिट हों लेकिन वो छोटे होंगे, जो आपके टारगेट्स मिलेंगे टारगेट्स बहुत ज़्यादा बड़े हो सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले अगर हम लोग निफ्टी में देखें तो एक्चुअली में हो क्या रहा है। निफ्टी ने अपना सबसे पहले एक हाई बनाया अराउंड September में, आज से एक साल पहले। उसके बाद क्या हुआ कि जनवरी में भी उसने ट्राई करा प्रीवियस हाई ब्रेक करने का, लेकिन वो हाई ब्रेक नहीं हुआ, राइट। ये था प्रीवियस हाई, उसके बाद बना ये वाला हाई, बट ये वाला हाई भी ब्रेक नहीं हुआ, राइट। उसके बाद बना ये वाला हाई। अब यहाँ से हम लोग को क्या पता चल रहा है कि हाईज जितने भी हैं वो लोअर हाईज बन रहे हैं, राइट। लोज कितने हैं वो भी लोअर लोज बन रहे हैं। इससे क्या पता चलता है कि निफ्टी डाउन ट्रेंड में है। लेकिन ये क्या बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड है? तो ऐसा नहीं है। स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड वो होता है जिसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है आपके हाइज में। यहाँ पे उतना ज़्यादा आपको डिफरेंस नहीं देखने को मिल रहा होगा और डिफरेंस कम भी होता जा रहा है, बट हाँ लोज में अच्छा खासा डिफरेंस है, बिकॉज लोज अच्छा खासा नीचे जा रहे हैं। तो अगर हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ें, अभी क्या हुआ है मार्केट में, तो अगर आप लोग देखोगे इस कैंडल में काफ़ी ज़्यादा लोग बुलिश हो गए थे और वो ये कह रहे थे कि अब तो ऑल टाइम हाई आना तय है निफ्टी का। लेकिन अगर आप इस कैंडल को भी नोटिस करोगे तो ये एक वीक कैंडल थी, ये भी एक वीक कैंडल बनी है। थोड़ा और अगर हम लोग आगे आते हैं तो हम लोग को क्या देखने को मिलेगा कि ये लेवल इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा है कि अभी तक निफ्टी अपना प्रीवियस हाई ब्रेक नहीं कर पाया है। और ये लेवल कितने का है आप लोग खुद देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अराउंड अराउंड अट्ठारह हज़ार एक सौ चौदह। तो अट्ठारह हज़ार एक सौ जब तक निफ्टी ब्रेक नहीं करता है ऊपर की तरफ, तब तक मैं तो बुलिश नहीं होने वाला हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से अभी भी निफ्टी का डाउन ट्रेंड इंटैक्ट है, राइट। तो जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं हो रहा है तब तक मैं सुपर बुलिश नहीं होने वाला, ना ही मैं बेरिश हूं जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता। तो जब तक 17,200 17,300 इंटैक्ट है तब तक मैं सुपर बुलिश भी नहीं हूं, ना ही सुपर ज़्यादा बेरिश हूं। लेकिन अगर यहाँ पे निफ्टी मूव करता रहा तब भी हम लोग को प्रॉफिट बनाने के बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे। कैसे, ये मैं आपको अब दिखाता हूँ। तो ये स्टॉक जो आपके सामने है ये हम लोग का आज का फर्स्ट स्टॉक जिसका नाम है पिडिलाइट इंडस्ट्रीज। अब इसमें आप एक चीज़ देखोगे जो कि बहुत ज़्यादा खास है, सेम टू सेम निफ्टी की तरह अगर आप देखोगे इसका भी एक प्रीवियस हाई है, राइट, जिसके पास आके इसने यहाँ पे कोशिश करी थी ब्रेक करने की, बट क्या ये इसको ब्रेक कर पाया? तो हम लोग थोड़ा आगे आके देखते हैं। तो हाँ, इसने इसको ब्रेक कर दिया। अब पिडिलाइट के बारे में आप सब जानते हो कि बहुत अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल्स भी बहुत ज़्यादा साउंड है इसके। अगर आप प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट्स देखो स्टेटमेंट्स देखोगे तो भी आपको बहुत अच्छे दिखेंगे। ना यहाँ से जो टारगेट्स हैं वो भी बहुत ऊपर के होने वाले हैं। क्यों, ये मैं आपको आगे बताता हूँ। तो फिलहाल के लिए अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो क्या समझ में आएगा कि इसने अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक कर दिया है। अब ऑल टाइम हाई इसने वीकली कैंडल पे ब्रेक करा है तो ये एक अच्छा ब्रेकआउट माना जाएगा। और करंटली मार्केट गिरने की वजह से क्या हो रहा है कि स्टॉक आ रहा है रीटेस्ट कंप्लीट करने के लिए। ना ये बहुत अच्छे मौके होते हैं आपके पास ऐसे स्टॉक्स को पकड़ने के लिए जो बहुत ज़्यादा ऊपर भाग जाते हैं, लेकिन जब मार्केट क्रैश होता है तो ये लोग रीटेस्ट करने आते हैं अपना ब्रेकआउट का लेवल। अब आप लोग ये मानिए कि किसी ने यहाँ पे इस ब्रेकआउट पे अगर किसी ने बाई करा होता तो दो हफ्ते से वो इंसान लॉस में बैठा होता। इस वजह से मैं कहता हूँ कभी भी ब्रेकआउट पे बाई ना करें, हमेशा रीटेस्ट पे बाई करें। वीकली कैंडल आप नोटिस कर रहे हो तो वीकली ही कैंडल के रीटेस्ट पे बाई करें, ये नहीं कि आप डेली पे बाई करने चले जाओगे, राइट। तो यहाँ पे आपके टारगेट्स क्या हो सकते हैं?
तो अगर हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे आते हैं तो हम लोग को समझ में आएगा कि जो ये वाली रेंज है, ये रेंज कितने पॉइंट्स की है। तो इसका लो है अराउंड 2000 का और इसका हाई है अराउंड 2800 का। तो ये रेंज आपको ऊपर ऐड कर देनी है। तो इससे आपको समझ में आएगा कि 2800 में अगर आप लोग 800 रुपीज़ और ऐड करोगे तो 3600 का टारगेट आता है, विच इज़ अराउंड ट्वेंटी, 22% के आसपास, राइट। तो 22 से 23% का आपका टारगेट हो सकता है। आपका स्टॉप लॉस अगर आपको रखना है तो आप इस ग्रीन कैंडल का लो रख सकते हो। अदरवाइज जिन्हें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है वो चाहें तो इसको और नीचे आने का वेट कर सकते हैं, बट जिन्हें पोजिशनल ट्रेड लेना है अराउंड 3 से 6 महीने का अगर किसी को ट्रेड लेना है तो वो यहाँ पे बाई कर सकता है रिटेस्ट के बाद, और उसका ये टारगेट हो जाएगा 3600 का एंड ये छोटा सा स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो आई होप कि ये वाला स्टॉक आपको पसंद आया हो। अगर आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अब हम लोग चलते हैं अपने सेकंड स्टॉक की तरफ। तो हम लोग का सेकंड स्टॉक का नाम है एस्कॉर्ट्स। अब इसमें भी आप एक चीज़ देखोगे सेम टू सेम, यहाँ पे इसने बहुत लंबी रेंज बनाई थी जिसमें मुझे लग रहा था कि एक बार को ब्रेकआउट आ सकता है, बट अगेन आपको प्रिडिक्ट नहीं करना है, आपको हमेशा एनालाइज करना है। तो अगर आप यहाँ पे प्रिडिक्ट करते कि यहाँ पे बुलिश कैंडल बन के ऊपर स्टॉक चला जाएगा तो आप लोग गलत जगह पे एंट्री कर लेते, राइट। इसीलिए मैं कहता हूँ कभी भी प्रिडिक्ट नहीं करना है, हमेशा एनालाइज करना है। तो यहाँ पे जिसने भी एनालाइज करा होगा उसने देखा होगा कि यार कैंडल्स तो काफ़ी ज़्यादा बेरिश बन रही है, नीचे की तरफ स्टॉक जा रहा है तो छोड़ देते हैं। उन्होंने छोड़ा, उनको अच्छा खासा डिस्काउंट पे स्टॉक मिल गया, उन्होंने इस लेवल पे उठा लिया, राइट। यहाँ पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स बाई करते हैं किसी भी स्टॉक को। आपको क्या करना है, आपको देखना है कि क्या यहाँ पे आपको कोई सॉलिड मोमेंटम दिख रहा है, तो बिल्कुल दिख रहा है। यहाँ पे क्या हुआ, एक kind of head and shoulder भी बना, राइट, उसका ब्रेकआउट आया। उसके बाद क्या हो रहा है कि ये जो इतनी बड़ी रेंज बनाई थी इसने, इस रेंज का ब्रेकआउट आ चुका है एंड करंटली स्टॉक इसको रिटेस्ट करने की कोशिश कर रहा है। अब सबसे खास बात इस स्टॉक की क्या है कि स्टॉक के फंडामेंटल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। स्टॉक कहाँ से बिलोंग करता है, स्टॉक ऑटो सेक्टर से बिलोंग करता है। ऑटो सेक्टर इस समय ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। तो अगर यहाँ पे रिटेस्ट, प्रॉपर रिटेस्ट कंप्लीट हो जाता है, जो कि ये कैंडल अगर इसके बाद आपको कोई बुलिश कैंडल दिखती है तो आप मान सकते हो कि यहाँ पे रिटेस्ट हो चुका है कंप्लीट। अब आप बाई करने के बारे में सोच सकते हो। जो आपका स्टॉप लॉस होगा वो आपका होगा रिटेस्ट कैंडल के नीचे। अब इसका मैं आपको एक एग्जांपल भी दिखाने वाला हूँ कि कैसे हम लोग बाई करते हैं, राइट, और कैसे प्रॉफिट्स होते हैं। मैं आपका उसका स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा। तो यहाँ पे अगर आप बाई करते हो, आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा रिटेस्ट कैंडल का हाई, रिटेस्ट कैंडल का लो। तो ये अगर आपकी कोई मान लेते हैं यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बन गई तो आप बाई करोगे एंड अपना स्टॉप लॉस रखोगे इसी बुलिश कैंडल के लो पे, एंड आप उसके बाद ट्रेंड को राइड करोगे जब तक आपका मन है, या जो मैं आपको टारगेट्स बता रहा हूँ आप चाहो तो वहां पे बुक भी कर सकते हो। अब टारगेट्स अगेन हम लोग निकालें तो कैसे निकालेंगे, ये लेवल मान लेते हैं है 1900 का लेवल, और ये जो इसने लो लगाया है ये है 1400 का। तो डिफरेंस कितना हुआ, अराउंड 500 पॉइंट्स। तो ऊपर आप 500 पॉइंट्स ऐड कर दो, मतलब आपका 2400 का टारगेट आ जाएगा। तो आपका जो टारगेट होगा वो इतना बड़ा रहेगा, अराउंड इसमें भी आपको 25% का टारगेट दिख रहा होगा, एंड जो आपका स्टॉप लॉस होगा वो काफी काफी ज्यादा छोटा होगा, क्योंकि आप एक कैंडल का लो लोगे अपना स्टॉप लॉस, राइट। तो अगर ये भी स्टॉक आपको समझ में आया हो तो अब हम लोग चलते हैं अपने थर्ड स्टॉक के ऊपर। उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक सिंपल सा एग्जांपल। तो इस स्टॉक का नाम है इंडियन होटल्स। अब यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि इस स्टॉक ने दिया था ब्रेकआउट इस टाइम पे। अब यहाँ पे जब इसने ब्रेकआउट दिया था तो निफ्टी उस समय काफी अच्छे लेवल पे था, राइट, एक ऐसे लेवल पे था जहां से उसका और ज्यादा नीचे जाना मुश्किल था, लेकिन वहां से बाउंस बैक आने के चांसेस बहुत ज्यादा थे। इस वजह से यहाँ पे ट्रेड लेना मुझे पसंद आया। तो अगर हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ा के देखेंगे तो क्या हुआ कि इसने अपने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस को ब्रेक करा अराउंड अराउंड इस लेवल पे, राइट। यहाँ अगर आप देखोगे तो उसने क्या करा, अराउंड तीन हफ्ते ऊपर सस्टेन करा है। तो अगर तीन हफ्ते अपने ब्रेकआउट लेवल के ऊपर सस्टेन कर रहे हैं मतलब स्टॉक में थोड़ा बहुत दम है। उसके बाद क्या होता है स्टॉक में, अगर आप वन डे कैंडल पे देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि एक अच्छा खासा रिटेस्ट भी कंप्लीट हुआ, राइट। सबसे पहले आप देखोगे वीकली पे सस्टेन कर रहा है कि नहीं। ऐसा नहीं कि एक वीक की कैंडल ऊपर क्लोज हो गई तो आप जाके बाई कर लो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको कहेंगे कि ब्रेकआउट पे आप बाइंग कर रहे हो। ब्रेकआउट पे बाइंग नहीं करनी है, आपको देखना है क्या स्टॉक सस्टेन कर रहा है, कोई पैटर्न बना रहा है, क्या वन डे की कैंडल पे कोई अपना ब्रेकआउट दिखा रहा है। तो ये अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा। तो इसमें क्या हुआ, इंडियन होटल्स में हम लोग को एंट्री कहाँ पे मिली, अराउंड इस लेवल पे, राइट। इस लेवल पे एंट्री मिलने के बाद विच इज अराउंड 273, स्टॉक ने हाई कितने का लगाया है, 340 के आसपास का। तो आप सोच सकते हो कितना बड़ा इसने रिटर्न देने की यहाँ पे क्षमता रखता था स्टॉक। हम लोगों ने कितने परसेंट निकाला है, अराउंड अराउंड 20%, राइट। तो 20% भी बिल्कुल बुरा नहीं है, जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ तीन हफ्तों में मिल रहा है। तीन से चार हफ्तों में अगर आपको 20% मिल रहा है, मतलब एक महीने का 20% बिल्कुल भी बुरा नहीं है। स्क्रीनशॉट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो भी मेरे प्रॉफिट्स के होंगे। ऐसा एक और स्टॉक था जिसका नाम था महाराष्ट्र सीमलेस, ऐसा एक और स्टॉक नाम था जिसका था ऑटो एक्सिलरीज। तो ऐसे स्टॉक्स मैंने काफ़ी ज़्यादा शेयर किए थे अपनी कम्युनिटी में, जो कि प्राइस एक्शन बेस्ड कम्युनिटी है। उसमें अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हो आपको यहाँ पे नंबर मिल जाएगा, वो एक तरीके से आपको फ्री में एक तरीके से वो वाला ग्रुप मिल जाएगा अगर आप मेंबरशिप लेते हो तो, राइट। आपके पास दो ग्रुप होंगे जिसमें आप ज्वाइन हो सकते हो, एक में आपको fifty E M A based stocks मिलेंगे, एक में आपको प्राइस एक्शन बेस्ड स्टॉक्स मिलेंगे। तो उन स्टॉक्स में भी हम लोग को अराउंड अराउंड दस से पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। अगर के लिए हम लोग चलते हैं अपने थर्ड स्टॉक के ऊपर एंड देखते हैं उसमें क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। सो, आज का हम लोग को लास्ट और थर्ड स्टॉक है एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस। अब अगर आपको अभी तक वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। एंड अगर कोई भी क्वेश्चन हो माइंड में तो नीचे कमेंट में आप पूछ सकते हो, मैं हमेशा आंसर करने की पूरी कोशिश करता हूँ, राइट। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या दिखेगा कि एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, राइट। यहाँ पे इसने दो तीन बार ट्राई करा, उसके बाद यहाँ पे आके इसने ब्रेकआउट दिया। अगेन जिन्होंने ब्रेकआउट में बाई करा वो बर्बाद हुए, बहुत अच्छे से बर्बाद हुए एंड एक बड़ा फॉल आया दो हज़ार बाईस की स्टार्टिंग में। अब क्या हो रहा है स्टॉक में, थोड़ा सा आप और आगे देखोगे तो आपको दिखेगा एक मस्त सी ब्रेकआउट कैंडल बनी, जिसने यहाँ पे बाई करा उसके साथ क्या हुआ, कितने टाइम से आप अगर यहाँ पे वीक्स गिनोगे तो आपको समझ में आएगा सात हफ्तों से, सात दिन नहीं सात हफ्तों से स्टॉक ने एक परसेंट रिटर्न नहीं दिया है। स्टिल आप दो परसेंट नेगेटिव में जरूर हो, क्योंकि आपने बाइंग यहाँ पे करा होता है और आप होते यहाँ पे। इसी वजह से मैं आपसे कहता हूँ प्लीज़ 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 कभी भी ब्रेकआउट पे बाइंग मत करना। अगर स्टॉक ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर चला जाता है तो उसको छोड़ देना। अनगिनत स्टॉक्स हैं आपके पास जिनमें आप कभी जीवन में अपने सारे स्टॉक्स में ट्रेड भी नहीं कर पाओगे, इतने सारे स्टॉक्स हैं, राइट। तो आपको ऐसी फोमो करने वाली कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यहाँ अगर आप देखोगे तो आपको क्या हुआ, सबसे पहले एक ब्रेकआउट आया, रिटेस्ट हुआ, एक अच्छी कैंडल बनी। अगर आप बाई करना चाहते हैं आप यहाँ कहीं बाई कर सकते थे, तो अभी आपका ये ट्रेड ऑन गोइंग होता, आपने एक अच्छी जगह पे बाई करा होता, आपका ट्रेड ऑन गोइंग होता, यहाँ कहीं आपका स्टॉप लॉस होता, राइट। तो आप सेफ रहते, आपको वन इस टू वन तो ऑलरेडी मिल चुका होता है, लेकिन हम लोग को वन इस टू वन में निकलना नहीं है, हम लोग को एक बड़ा टारगेट चाहिए। हम लोग को क्या टारगेट चाहिए, टारगेट भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे अराउंड साढ़े बारह सौ का लेवल था, ये आप लेवल देखोगे तो अराउंड एक हज़ार पचास का लेवल था। तो आपको एटलीस्ट दो सौ पॉइंट चाहिए, मतलब आपको एटलीस्ट सत्रह से अठारह परसेंट चाहिए। दो सौ पॉइंट्स कितने होंगे, अराउंड अराउंड पंद्रह सौ का टारगेट ले लेते हैं हम लोग। तो ये आपका फिफ्टीन हंड्रेड का टारगेट होगा, जिसमें आपका स्टॉप लॉस है इतना छोटा, राइट, और टारगेट है इतना बड़ा। तो ये वन इस टू थ्री का आराम से आपको टारगेट मिल सकता है। फिलहाल के लिए क्या करना है, इसको हम लोग एक बार वन डे की कैंडल पर भी देख लेते हैं।
राइट। तो वन डे की कैंडल पे अगर आप देखोगे काइंड ऑफ एक चैनल में चलने की कोशिश कर रहा है स्टॉक, राइट। ये एक चैनल में चलने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पे चैनल का ब्रेकडाउन आया है, इसका मतलब क्या है, हम लोग को स्टॉक फिर से 1250 के लेवल्स पे आता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पे अगर आपको स्ट्रॉन्ग कैंडल दिखती है आप एंट्री के बारे में सोच सकते हो। अगर आप एंट्री करते हो आपका स्टॉप लॉस उसी कैंडल के लो पे या फिर इस जोन के लो पे आप रख सकते हो अपना स्टॉप लॉस। जो भी ये जोन है पूरा, इस जोन के अगर नीचे आपका कैंडल जाता है तो आप एग्जिट कर सकते हो, बिकॉज हो सकता है उसके बाद यहाँ तक आ जाए स्टॉक विच इज बारह सौ का लेवल, एंड वहाँ पर भी बहुत लंबा टाइम स्पेंड कर सकता है। तो हम लोग को क्या करना है, हम लोग को पोजिशनल ट्रेड करना है। अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए मैं थोड़े अलग टाइप के स्टॉक्स बताता हूँ जो कि वैल्यू बाइंग पे होते हैं, राइट। ये स्टॉक्स अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं। यहाँ पे आपको देखना है कैसे आप पोजिशनल ट्रेड ले सकते हो, भले ही उसको फिर आप दो साल के लिए होल्ड कर लो, लेकिन वो रहेगा ट्रेड ही, राइट। तो यहाँ पे आपकी ये ट्रेंड लाइन भी आपको दिख रही होगी। जब ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आ जाए या फिर कोई बुलिश कैंडल दिख जाए तब आप बाई करने के बारे में सोच सकते हो। तब तक के लिए अगर आपका कोई भी डाउट है आप मुझे नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो। मैं हर एक कमेंट का आंसर देने का पूरा का पूरा कोशिश करता हूं। अगर नहीं आपको आंसर मिल रहा है तो आप दोबारा पूछ सकते हो, I will surely give you the answer, right. तो तब तक के लिए हम लोग मिलते हैं किसी ऐसी अच्छे से वीडियो में, and have a nice trading day guys.